Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ सभी दोस्त अच्छे हो। इस आशा के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो आज जो मेरा टॉपिक है आपके साथ बात करने का, ये जो gudhal की प्लांट आप देख रहे हो इसके बारे में, ये hibrid hibiscus है और देखो इतने इसमें कितनी सारी फ्लावरिंग हो चुकी है। आज इस पर दस फ्लावर खिले हैं। तो प्लांट जो आप देखते हो ये उतना बड़ा प्लांट नहीं है और ये एक पॉट पे ही लगाया हुआ है और बहुत ही अच्छी तरह ग्रो कर रही है। तो ये hibiscus जो है ये हाइब्रिड वाला है। तो आज मैं बात करूँगी इसकी केयर के बारे में, ठीक है। आ, क्योंकि हाइब्रिड जो hibiscus होती है वो और देसी वाला में बहुत फ़र्क होता है। देसी वाला जो हाइब्रिड होती है, hibiscus होती है, उसको केयर करना उतना ज़रूरी नहीं हो जाता। आप इसको जहाँ भी लगा दो अच्छी तरह ग्रो भी कर लेते हो, उससे फ्लावरिंग भी बहुत सारी हो जाती है। आप देख सकते हो साइड से बहुत सारे फ्लावर खिले हुए हैं और बहुत सारी कलियों से भरा हुआ है और ये लगभग बहुत <clears throat> हमेशा ही इस पर फ्लावरिंग होती भी रहती है। तो ये hibrid hibrid है, फिर भी इस पर इतना ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। और इसकी जो केयर के बारे में मैं आज बात करूँगी फ्रेंड्स। तो hibiscus में क्या होता है हाइब्रिड वाला, इसमें बहुत जल्दी इसको न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, ठीक है। इसको अगर सही मात्रा में आप भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशन दो और उसको उसके जो सनलाइट की रिक्वायरमेंट है वो अगर आप पूरा करो, उसकी मिट्टी की जो पीएच लेवल है वो अगर सही रहे तो आपकी hibiscus में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग भी होगी और बहुत अच्छी तरह भी चलेगी और प्लांट की जो पत्तियां हैं वो पीली नहीं पड़ेंगी। तो प्लांट की पत्तियां पीले पड़ने का एक कारण है कि इस पर न्यूट्रिशन की कमी हो जाना, ठीक है। क्योंकि hibiscus में न्यूट्रिशन फ्लावरिंग वाला प्लांट है तो इस पर फ्लावरिंग भी बहुत ज़्यादा होती है, तो इस इसमें जो है न्यूट्रिशन की बहुत जल्दी इस पर ज़रूरत हो जाती है। तो कुछ दिन बाद बाद ही लगभग पंद्रह दिन, दस दिन, दस पंद्रह दिन बाद बाद ही आपको इस पर न्यूट्रिशन देना पड़ेगा, ऊपर से देना पड़ेगा। और सबसे अहम बात है कि जिस पॉट पे आप लगाते हो उस पॉट पे जब भी आप लगाओगे, अगर इसकी मिट्टी को आप अच्छी तरह पहले से ही लगा लो, जैसे कि forty percent gardening soil, forty percent इस पर मैंने दिया है गोबर खाद, वर्मी कंपोस्ट और दिया है मैंने बोन मील। बहुत ही अच्छी होती है प्लांट्स के लिए, फुल ऑफ कैल्शियम, फास्फोरस, जो प्लांट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए मैंने इस पर यूज़ किया बोन मील और बहुत ही अच्छी तरह ग्रो भी कर रही है। अगर एक बार आप अच्छी तरह इसकी मिट्टी को रेडी करके इसको लगा दो तो उतना ज़्यादा बार बार उतना ज़्यादा मिट्टी भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो इस इस तरह अगर आप hibiscus को लगाओ तो अच्छी तरह ग्रो करती है और बहुत सारी इसे फ्लावरिंग भी होती होती रहती है। और इसकी पत्तियां पीली पड़ने के कारण है कि इसके न्यूट्रिशन की कमी होना। तो आप इसके न्यूट्रिशन पे ध्यान दो, इसको जितना रिक्वायरमेंट है उसको न्यूट्रिशन पूरा करो तो इसकी पत्तियां पीली नहीं होंगी। इसको अगर लगभग चार पाँच घंटे की एकदम कड़क धूप जहाँ लगती हो, क्योंकि ये समर की प्लांट है तो धूप बहुत ज़्यादा पसंद है उसको, वहाँ रखो।
तो आपकी प्लांट बहुत अच्छी तरीके से चलेगी और बहुत अच्छी तरह से इस पर फ्लावरिंग भी होती रहेगी। और तीसरी बात है इस पर वाटरिंग फ्रेंड्स, जब भी आप पॉट पे लगाते हो, अभी बारिश का वक्त है, तो अगर ओवर वाटरिंग हो गया तो आपकी जो प्लांट की जो रूट है वह अगर फंगस लग जाए तो भी आपकी प्लांट पे, प्लांट की पत्ती धीरे धीरे पीली होकर गिरने लगती है, ठीक है। तो इस तरह आप इसकी पॉट की जो होल है, वेल ड्रेनेज होल पे ही आप इसको लगाओ, वरना आपकी प्लांट की पत्तियाँ पीली पड़ सकती है और प्लांट पे फ्लावरिंग जो फ्लावर बड आती है, जो कली आती है, वो भी गिरने लगती है। तो इस बात का भी आप ध्यान रखो। और ऐसी बात अगर ध्यान रखोगे तो आपकी प्लांट कभी भी नहीं ख़राब होंगी, इसकी पत्तियाँ भी पीली नहीं पड़ेंगी। अब आती हूँ और एक बात पे फ्रेंड्स, क्या होता है इससे अलग भी एक बात होती है कि कभी-कभी क्या होता है एकदम उल्टा हो जाता है, हम प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र दे देते हैं, जो कि प्लांट को बिल्कुल भी पसंद नहीं कि इसमें फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा हो, इसमें बहुत ज़्यादा इसकी बहुत हेल्दी हो, बहुत जल्दी जल्दी ग्रो हो जाए। इसके लिए हम क्या करते हैं, बहुत जल्दी बहुत सारा फर्टिलाइज़र इसमें यूज़ करने लगता है, लगते हैं और इससे भी इसकी इस, इस hibiscus की जो पत्तियाँ हैं पूरी पीली पड़ने लग जाती है, ठीक है। इसलिए सब कुछ के एक बैलेंस रखना चाहिए। और इसको hibiscus को जो है वो उसको गोबर खाद बहुत ही पसंद है, उसको ऑर्गेनिक खाद ही देना आ, मैं कोशिश करती हूँ देने की। लेकिन अगर आपके पास ऑर्गेनिक खाद नहीं है, आप पोटेशियम या डीआईपी के दो तीन चार पाँच दाने पॉट के हिसाब से आप इस पर दे दो, अच्छी तरह इस पर ये प्लांट चलती है। लेकिन अगर ज़्यादा हुआ तो भी आपकी प्लांट की जो पत्तियाँ है वो पीली पड़ने लगती है, वो ख़राब होने लगती है और आपकी प्लांट ख़राब हो जाती है, मरने भी लगती है। और एक बात फ्रेंड्स, इसलिए ओवर फर्टिलाइज़र भी आप कभी भी मत करो, ओवर वाटरिंग भी आप कभी भी मत करो। कोशिश करो कि hibiscus भी आप ऑर्गेनिक वाला खाद ही आप इस पर यूज़ करो, ठीक है। और फ्रेंड्स इस पर क्या होता है, आ, हम लोग ज़्यादा कभी-कभी क्या होता है, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप के कारण भी इसकी जो पत्तियाँ है पीली पड़ने लगती है, इसकी पत्तियाँ ख़राब होने लगती है। तो कभी-कभी और, और जो पीली पत्तियाँ होती है फ्रेंड्स को जो पत्तियाँ मैच्योर्ड हो जाती है, जैसे कि इसमें भी देखो ये प्लांट भी, जैसे कि ये पत्तियाँ मैच्योर्ड हो गई तो ये तो पीली पड़ जाएगी, ये नेचुरल बात है। लेकिन इससे भी अगर ज़्यादा सभी पत्तियाँ पीली पड़ने लगे तो आप सनलाइट का भी ध्यान रखना। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होती है तो आपके प्लांट को थोड़ी सी आप शेड देने की कोशिश करो, ठीक है। इस तरह आप अपने प्लांट की देखभाल कर सकते हो। और फ्रेंड्स क्योंकि अभी बारिश है तो फंगस लगने का भी चांस रहता है, तो आप इसकी मिट्टी पे थोड़ी सी हल्दी या फिर फंगिसाइड कोई भी आप थोड़ी सी मात्रा में इस पर कुछ दिन बाद बाद मिलाते रहने से ही आपकी प्लांट की जो जड़ है वो स्वस्थ रहेंगे, उससे फंगस नहीं लगेंगे। और hibiscus में और एक क्या बात है, प्रूनिंग। इस प्लांट को प्रूनिंग बहुत ही पसंद है। अगर आपकी प्लांट मर रही है, आपकी प्लांट की पत्तियाँ फिर भी इतनी सारे काम करने के बाद भी अगर आपकी पत्तियाँ पीली हो रही है तो आप इसको क्या करो, इसके पहले तो इसकी मिट्टी को चेंज करो, इस मिट्टी को मिट्टी को पूरा चेंज करके इसको फिर से मैंने जो जो बोला है ऐसी मिट्टी पे इसको लगाओ। लगाने के बाद इसकी फुल प्रूनिंग कर दो, क्योंकि अभी बारिश है, अभी प्लांट अच्छी तरह ग्रो कर लेगी। उसकी फुल प्रूनिंग कर दो। फुल प्रूनिंग करने से क्या होगा, न्यू न्यू स्टेम फिर से निकल आएगी और प्लांट अच्छी तरह ग्रो भी करेगी और इसकी जो पत्तियाँ हैं वो पीली नहीं पड़ेंगी। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर कुछ भी पूछना है आप बेझिझक मुझसे पूछ सकते हो। और इतनी प्यारी प्यारी फ्लावर और फूलों से भरा हुआ एक प्लांट पाने के लिए मैंने जैसा जैसा बताया, प्लीज़ आप ऐसा ऐसा करो तो आपके प्लांट्स कभी भी ख़राब नहीं होंगे। और आप मेरे प्लांट्स देख रहे हो बहुत ही हेल्दी है, उतना ज़्यादा केयर नहीं, केयर करो लेकिन एक तरीके से, इतना नहीं कि आप ज़्यादा कर लो तो प्लांट तो ख़राब हो जाएंगे। एक तरीका होता है सब कुछ का, सब कुछ का एक बैलेंस अगर आप रखो प्लांट के लिए तो आपकी प्लांट बहुत अच्छी तरह चलेगी, फ्लावरिंग भी होगी और बहुत अच्छी ग्रो भी करेगी। देखो कितनी सारी फ्लावर आई है। तो आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई। अगर पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करना और प्लीज़ मेरे चैनल में बने रहिए। मेरे चैनल देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.